लाल सागर यानि पानी की वो सक्री सी पट्टी जो अफ्रीका और एशिया महाद्यूपो के बीच मौजूद है लाल सागर मिस्र सूडान और इरीट्रिया के तटो को सौधी अरब और यमन के तटो से अलग करता है इसके पूर्वी तट पर सौधी अरब और यमन देश हैं जबकि पस्चमी तट पर मिस्र सूडान इरीट्रिया और जिबूती हैं लाल सागर जो कल तक घंदा पानी के लिए समंदर का सबसे सुरक्षित और महतुकून रास्ता हुआ करता था वो अब हूतीवी द्रोहियों के हमलों से तहशत की सुनामी जेल रहा है इसराइल और हमास की जंग के शुरू होने के बाद से ही यमन के हूतीवी द्रोही ना सिर्फ इसराइली व्यापारिक जहाजों को लाल सागर में निशाना बना रहे हैं बलकि इसराइल को सपोर्ट करने वाले पश्चमी देशों के जहाजों पर भी मिसाइल और ड्रोन हमले लगातार कर रहे हैं हालात ये हो चुके हैं की अमेरिका और बिटेन की सेनाय मिलकर भी लाल सागर में भूती विद्रोहीों को रोख पाने में नाकाम साबित हुई हैं अक्टूबर 2023 से अब तक भूती विद्रोही कम से कम 100 बार लाल सागर में जहाजों पर हमले कर चुके हैं पूती विद्रोहियों के हमलों से बचने के लिए ही सेंकडो कमर्शल जहाज दक्षिन अफरीका के आसपास जाने के अपने रास्ते को बदल रहे हैं हूती विद्रोहियों के निशाने पर कारोबारी जहाज हैं और ज्यादतर हमले लाल सागर में किये हैं जिसमें शिपिंग कमपनियों की नींद उड़ गई है हूती विद्रोही जहाजों पर ड्रोन और मिसाइलों से हमले कर रहे हैं लाल सागर में अंतर राश्टिय शिपिंग के रास्तों पर एंटी बेलेस्टिक मिसायले दाग रहे हैं लाल सागर से होकर इसराइल जाने वाले सबी जहाजों पर हमले कर रहे हैं मालवाग जहाजों को हाईजैक भी करते दिख रहे हैं लेकिन अब लाल सागर में हूती विद्रोहियों की वज़ा से सबसे बड़ा खत्रा सामने आया है। समुद्र के भीतर लाल सागर में हूती के पास ऐसे खतरनाक UUV यानि Unmanned Undersea Vicals हैं जो पानी के भीतर बड़ी खामोशी से किसी भी कमर्शल जहाज के करीब पहुचकर धमाका कर सकते हैं। लाल सागर में संघर्ष के तेज होने की आशंका काफी गहरा गई है। अब आपको बताते हैं कि हूती की इन UUV यानि Unmanned Undersea Vicals यानि मानव रहित पंडुब्वी की ताकत और शमता क्या है। अपसे बड़ी चुनौती ये हो गई है कि इस तरह के ड्रोन्स के अचानक हमलों से बचा कैसे जाए। एक बार फिर से पस्चिमी देशों को अपनी नेवी की सुरक्षात्मक रननीती और तकनीकी का फिर से गहराई से निरिक्षन और मन्थन करना होगा। क्योंकि हूती के अंडर सी अनमैंड वीकल्स लाल सागर के भीतर दूर तक मार करने में सक्षम है। इन्हें अटैक करने के लिए किसी इनसान या ड्राइवर या फोर्स की जरूरत नहीं। हाला कि हूती के इन अंडर सी वीकल्स की शमता पर कोई रिपोर्ट नहीं आई है। लेकिन ये मिलिटरी सबमरीन्स की ही तरह पानी में बड़ा हमला करने की ताकत रखते हैं। ये UUV अपने साथ में माइन्स, बम, टॉर्पीडो और विस्फोटक ले जा सकते हैं। जो कि किसी भी जहाज को बड़ा नुकसान पहुचा सकते हैं। ऐसे में समूद्र के भीतर से निकली इस नई चुनौती और खत्रे से निपटने के लिए दुनिया भर की नेवी से नाव को जंग लडने के तरीके में भारी बदलाव करने होंगे। क्योंकि इन UUV को टार्गेट पर पहुचने से पहले डेटेक्ट करना और नश्ट करना बड़ी चुनौती होगी। ये दूसरे मिलिटरी ड्रोन्स की तरह समुद्र के भीतर टार्गेट गाइडेंस से लैस नहीं होते हैं। इसके बावजूद जमीन और आस्मान से एक खत्रे को तुरंद भापने और जवाब देने वाली नेवी सेनाओ को समुद्र के भीतर इन खूफिया UUV को पहचानना और पलटवार करना आसान नहीं होता है। सोनार सिस्टम और अंडर सी सर्विलेंस सिस्टम से भी इनको ट्रैक करना आसान नहीं है। ये दबे पाव हमला करेंगे नश्ट भी हो गए तो हूती का कोई नुकसान नहीं। नश्ट होने के पहले किसी बड़े कमर्शल जहाज को एक बड़ा घाव दे देंगे। लाल सागर में कमर्शल जहाजों को नुकसान पहुचाना ही इनका मकसद है। भूती की कोशिश है कि लाल सागर पर इस कदर दहशत फैला दी जाए कि कारोबारी जहाज वहां से गुजरना बंद कर दें। दरसल लाल सागर दुनिया भर के सबसे महतुकून समुद्री रास्तों में से एक है। स्वेज नहर भूमद्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। स्वेज नहर से ही हर साल 17,000 जहाज गुजरते हैं। 12 फीजदी सालाना वैश्विक कारोबार लाल सागर से ही होता है। लाल सागर से 10 खरब डॉलर के सामान का आयात निर्यात होता है। अकेले भारत का स्वेज नहर और लाल सागर के रास्ते करीब 200 अरब डॉलर का कारोबार होता है। लेकिन लाल सागर में समुद्र के भीतर से निकलते इस नए खत्रे से ग्लोबल सप्लाइग चेन बाधित हो सकती है जिस वज़ा से क्रूड ओयल और दूसरे जरूरी उत्पादों के दाम बढ़ सकते हैं और फिर नतीज तन महंगाई भी बढ़ेगी वैश्वी कर्थ व्यवस्ता पर असर भी पड़ेगा क्योंकि लाल सागर में जहाजों के लंबा रास्ता लेने की वज़ा से हर जहाज को दस दिन अधिक सफर करना पड़ेगा इससे कंपनियों पर आर्थिक बोज भड़ेगा बड़ी बात ये है कि अधिकतर बीमा कंपनियों ने लाल सागर से गुजरने वाले जहाजों को बीमा देने से मना कर दिया है अब चलते चलते आपको फिर बता दे कि हूती विद्रोही दरसल यमन के अल्प संख्यत शिया जैदी समुदाय का एक गुरूप है साल 1990 में ततकालीन राशुपती अली अब्दुल्ला साले के भरस्टाचार के खिलाफ लड़ाई के लिए हूती गुरूप का गठन किया गया था कहा जाता है कि हूती विद्रोहीयों को इरान का समर्थन हासिल है हूती विद्रोही अमेरिका और इस्राइल को अपना दुश्मन मानते हैं का जाता है